trust के अनुसार नींव खोदने के बाद जिस मिट्टी से छेद भरा गया है, उसे 28 दिनों में पत्थर में बदल दिया जा सकता है। वी के कुल सैंतालीस स्तर हैं। Champat ने कहा कि मंदिर के निर्माण में अब तक 21 लाख cubic feet granite, बलुआ पत्थर और संगमरमर का उपयोग किया जा चुका है। trust के अनुसार मंदिर का दूसरा चरण अगले साल दिसंबर तक पूरा हो जाएगा। दूसरे चरण में मंदिर की पहली और दूसरी मंजिल का निर्माण शामिल है। trust सूत्रों के अनुसार दूसरे चरण में मंदिर की सभी दीवार डिजाइन और 360 नक्काशीदार खंभों को पूरा किया जाएगा। मंदिर निर्माण के तीसरे चरण में इकहत्तर एकड़ भूमि पर auditorium और दीवारों का निर्माण किया जाएगा। तीसरे चरण में उस भूमि पर सप्तर्षि और कांस्य प्रतिमाओं के मंदिर का निर्माण भी होगा। यह परियोजना दिसंबर 2025 तक पूरी होने की उम्मीद है। मंदिर को प्रसिद्ध वास्तुकार Chandrakant Bhai Sompura के नेतृत्व में एक टीम द्वारा डिजाइन किया गया था। मंदिर का निर्माण योजना के अनुसार चल रहा है। उस छवि में अभ्यारण्य के बीच में तीन चरणों वाली एक वेदी बनाई गई थी। इसके ठीक ऊपर छत पर कमल शिल्प करने के लिए trust के महासचिव Champat एक्स Handl ने लिखा, रामलला का गर्भगृह लगभग समाप्त हो चुका है। प्रकाश व्यवस्था हाल ही में पूरी हुई है। मैं आपके साथ कुछ तस्वीरें साझा करूंगा। सुप्रीम कोर्ट द्वारा अयोध्या में राम मंदिर निर्माण की अनुमति दिए जाने के चार साल बाद उस मंदिर के निर्माण का पहला चरण अंतिम चरण में पहुंच गया है। अगर सब कुछ योजना के अनुसार होता है तो अगले साल 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला विराजमान की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। अंतिम क्षण की तैयारी करें। न केवल यजमान की भूमिका, बल्कि अगर प्रधानमंत्री मोदी सहमत होते हैं तो वे रामलला की मूर्ति को एक अस्थायी मंदिर से आधा किलोमीटर दूर राम मंदिर के गर्भगृह में पैदल लाएंगे। मंदिर के गर्भगृह को 27 जनवरी की सुबह से जनता के देखने के लिए खोल दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में राम मंदिर की आधारशिला रखी। इस साल सितंबर में श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र trust के अध्यक्ष नृपेंद्र ने आधिकारिक तौर पर अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन दिवस की घोषणा की। न्यूज एजेंसी पीटीआई को दिए इंटरव्यू में उन्होंने कहा, राम मंदिर के एक फ्लोर पर काम दिसंबर तक पूरा हो जाएगा। मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी को होगा। अयोध्या में राम मंदिर नागरा या उत्तर भारतीय मंदिर शैली पर आधारित है। मंदिर राजस्थान के मिर्जापुर और बंगसी पहाड़पुर से लाए गए गुलाबी बलुआ पत्थर और संगमरमर से बना है। इसके अलावा मंदिर में लगभग सत्रह हजार granite पत्थरों का उपयोग किया गया है। प्रत्येक पत्थर का वजन दो टन 1800 किलोग्राम से अधिक होता है। इसे कर्नाटक से लाया गया था। trust के मुताबिक राम मंदिर के निर्माण में किसी साधारण स्टील या सीमेंट का इस्तेमाल नहीं किया गया। मंदिर की दीवारों को 12 मीटर गहरा छेद खोद कर बनाया गया था। समारोह से पहले मंदिर के एमिकस क्यूरिया प्रधानमंत्री मोदी की उपस्थिति में गर्भगृह में रखी जाने वाली रामलला की तीन मूर्तियों में से एक का चयन करेंगे। तीनों मूर्तियां इक्यावन इंच लंबी होंगी। प्रतिमा के हाथ में।
धनुष बाण होगा। मीडिया से बात करते हुए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र trust के महासचिव Champat राय ने दावा किया कि मंदिर का निर्माण इतनी अत्याधुनिक तकनीक से किया जा रहा है कि इसे अगले हजार वर्षों में भी मरम्मत की आवश्यकता नहीं होगी। यहां तक कि छह दशमलव पाँच तीव्रता का भूकंप भी मंदिर को हिला नहीं सका। अयोध्या में राम मंदिर नागरा या उत्तर भारतीय मंदिर शैली पर आधारित है। मंदिर राजस्थान के मिर्जापुर और बंगसी पहाड़पुर से लाए गए गुलाबी बलुआ पत्थर और संगमरमर से बना है। मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पूर्व प्रधान सचिव नृपेंद्र मिश्रा ने कहा कि मंदिर का पहला चरण 15 दिसंबर तक पूरा हो जाएगा। मंदिर का निर्माण भी पूरा हो जाएगा। गर्भगृह में रामलला की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। प्रतिमा स्थापना के दिन पूजा भी की जाएगी। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र trust ने शनिवार को मंदिर की एक तस्वीर जारी की। trust के महासचिव ने अपने एक्स पूर्व ट्विटर Handl पर मंदिर के गर्भगृह की दो तस्वीरें पोस्ट की। गर्भगृह में रामलला की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। प्रतिमा स्थापना के दिन पूजा भी की जाएगी। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुख्य अतिथि होंगे। फिर ब्रह्मांड में एक झलक होगी। उल्लेखनीय है कि उन्नीस सौ बानवे के शिला दान समारोह के दौरान और बाद में दान की गई सभी ईंटों का उपयोग राम मंदिर के निर्माण में किया गया है। राम दरबार मंदिर की पहली मंजिल पर स्थित होगा। राम दरबार रामायण में पाए गए रामचंद्र की शाही परिषद के विवरण पर आधारित होगा। राम दरबार के प्रत्येक स्तंभ पर 25 से 30 मूर्तियां उकेरी जाएंगी। दूसरे चरण में मंदिर परिसर में वाल्मीकि, निषाद, विश्वामित्र, साबिर मंदिर सहित कुल सात मंदिरों का निर्माण भी पूरा हो जाएगा।